कहिए कैसे हैं आप? क्या गुड लुक्स यानी खूबसूरत नैन नक्श ही सब कुछ होते हैं? वैसे आमतौर पर हमारी यही सोच होती है कि हाँ भाई लुक्स अच्छी होनी चाहिए, लुक्स अच्छी है तो लड़की है अगर तो उसको अच्छा मैच मिलेगा। देखिए, अगर मैं थोड़े समय पहले की बात करूं तो पहले समय में क्या होता था कि जैसे बड़े बुजुर्गों ने ही शादी कर दी, फोटो देख के शादी कर दी, लड़की खूबसूरत है बस उसको घर में ला के रख लिया, एक स्टैचू की तरह रख लिया। पर आज समय बदल गया है। आज खूबसूरत नैन नक्श ही सब कुछ नहीं है, खूबसूरती ही सब कुछ नहीं है। आज एक लड़का अपनी होने वाली पत्नी में बहुत सारी चीज़ें देखना चाहता है, खूबसूरती ही ज़रूरी नहीं है। मैं ये स्पेशली उन गर्ल्स से बात कर रही हूँ या उन लेडीज़ से बात कर रही हूँ जो इस कॉम्प्लेक्स में जीती हैं कि हम सुंदर नहीं हैं। तो आज का टाइम थोड़ा बदल गया है। पहले तो ये था कि हाँ चलो एक लड़की को डॉल की तरह घर पे रख लिया, बस कोई आ रहा है उसको मिलवा दिया और बस सुंदर है। और आज एक लड़का जब लड़की को देखने जाता है तो सिर्फ वो देख के यस नहीं करता, वो उससे बात भी करना चाहता है। वो उससे दो मिनट, दस मिनट, दो दिन, तीन दिन, एक बार उसको अच्छे से जानना चाहता है क्या नेचर है इसकी, क्या स्वभाव है, क्योंकि बात लंबे रिश्ते की है, लॉन्ग रन की है। सिर्फ ये नहीं है कि दो तीन घंटे की है या दो चार दिन की है, पूरी जिंदगी का सवाल है। लड़के को लड़की के साथ पूरी जिंदगी रहना है, इसलिए वो जानना चाहता है कि इसमें क्या-क्या अच्छी बातें हैं। सुंदरता के अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। इसलिए अगर कोई लड़की या कोई लेडी सुंदर नहीं है तो उसको उस चीज़ की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अपनी और क्वालिटीज़ को निखारना चाहिए, क्योंकि बॉयज़ और भी चीज़ें देख रहे हैं, लड़के और भी चीज़ें देख रहे हैं। एक परिवार एक लड़की में और भी बहुत खूबियाँ देख रहा है, सिर्फ सुंदरता ही नहीं देख रहा वो। तो जो लेडीज़ और गर्ल्स इस कॉम्प्लेक्स में रहती हैं कि हमें तो अच्छा मैच नहीं मिलेगा क्योंकि हम खूबसूरत नहीं हैं, हमारी लुक्स अच्छी नहीं है, तो उनको इस कॉम्प्लेक्स से बाहर निकलना पड़ेगा, क्योंकि और भी बहुत सारी हमारे अंदर ऐसी क्वालिटीज़ हैं जो कि ओवर पावर कर सकती हैं सुंदरता को, सुंदरता को भी पीछे कर सकती हैं। तो वो क्या है क्वालिटीज़ जो कि लड़के भी देख रहे हैं अपने मैच के लिए, अपने जीवन साथी के लिए, जीवन संगनी के लिए, जो कि बॉयज़ भी तलाश कर रहे हैं। तो ऐसी क्या-क्या चीज़ें हैं? देखिए, सबसे पहले तो है कि अंडरस्टैंडिंग नेचर, समझने वाली हो, समझदार लड़की हो, हर बात को गहराई से समझना और सोच समझ के बोलना, सिचुएशन को देखते हुए बोलना, सिचुएशन का अच्छे से सामना करना, समझना बात को। अंडरस्टैंडिंग नेचर होना तो वो बहुत आकर्षित करती है कि भाई समझ रही है, हर सिचुएशन को समझ रही है, लड़के को समझ रही है, लड़के के परिवार को समझ रही है, बहुत ज़्यादा सोच समझ कर कोई भी स्टेप उठा रही है। जैसे मान लीजिए उसको पता है कि लाइफ में अप डाउन्स आते हैं, जिस फैमिली में वो गई है और अचानक उसमें घाटा लग गया, लॉस हो गया, तो फिर भी वहाँ पे एडजस्ट कर रही है, उस चीज़ को समझ के और वहाँ पे एडजस्ट कर रही है। ये नहीं है कि अपना सामान उठाया, अटैची उठाई कि चलो मैं तो अपनी मदर के घर जा रही हूँ, मैं यहाँ नहीं रह सकती।
तो विचारों को समझे हस्बैंड के, उसके परिवार के, और एडजस्ट भी करे, अंडरस्टैंड भी करे और हर बात को एडजस्ट भी करे। इसी के साथ साथ नेचर लविंग हो, प्यार करने वाली हो, अफेक्शन दिखाने वाली हो। कई बार क्या होता है कि बात बात पे मुंह बना लिया तो वो भी किसी को आकर्षित नहीं करता। बात बात पे मुंह बना लिया, जैसे मान लो कि शादी होके लड़का और लड़की रह रहे हैं और लड़के के पेरेंट्स आ गए तो मुंह बना लिया कि ये क्या हो गया, ये कैसे आ गए। तो ये चीज़ नहीं, जो भी घर पे आए एकदम लविंग, केयरिंग, अफेक्शन दिखाने वाली, इस ये चीज़ें भी बहुत ज़्यादा आकर्षित करते हैं। फिर बात आती है ईमानदार। ईमानदार हो पति के प्रति, लॉयल होना, ईमानदार होना और विश्वास करना और विश्वास रखना, ये चीज़ बहुत मायने रखती है। जब हम लंबे रिलेशनशिप की बात करते हैं ना, तो ये चीज़ें जहाँ पे लॉयल्टी आ गई कि मुझे तुम पर पूरा विश्वास है, मैं शक कर ही नहीं सकती और मैं पूरी ईमानदार रहूँगी, ये चीज़ें बहुत मायने रखती हैं एक लंबे रिलेशनशिप के लिए। इसलिए ईमानदार होना, विश्वास रखना और विश्वास करना बहुत ज़रूरी है। सेंस ऑफ ह्यूमर का होना भी बहुत मायने रखता है। जैसे कोई भी सिचुएशन है, अपने हंसमुख चेहरे से उस सिचुएशन को, कई बार होता है ना कि बहुत टेंस्ड हो गई सिचुएशन, तो उसको बिल्कुल लाइटली, उसको लाइटली लेके उसको एकदम इजी बना देना। कोई नेगेटिव बात चल रही है तो उसको अपनी बात को रखते हुए उस माहौल को पॉजिटिव बना देना। वैसे ये बात तो सर्च में भी आई है कि जो लोग, जिन लोगों में सेंस ऑफ ह्यूमर होती है ना, वो एक तो हंसमुख होते ही होते हैं और पॉजिटिव सोच भी होती है। तो जो बॉयज़ हैं एक अच्छे अपने जीवन साथी में लॉन्ग रन के लिए एक रिश्ता मजबूत रहे और लंबे समय तक चले, ये चीज़ भी खोजते हैं कि उसमें सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छी हो, घमंडी ना हो, बात बात पर अपने पैसे का रौब ना दिखाए कि मेरे पास इतना पैसा है, मैं इतना लेके आई हूँ, मेरे पास ये, मेरे पास वो, यहाँ तो कुछ नहीं है। ये चीज़ें भी लॉन्ग रन में नहीं चलती। बात बात पर पैसे की दिखाना कि देखो मेरे पास ये, मेरे पास वो। और इसी के साथ साथ ना अच्छी सुनने की कला, लिसनिंग स्किल जिसको बोलते हैं ना, कि अपनी अपनी चलाई जाएगी, सुनेगी नहीं दूसरों की। कई बार होता है, कई बार झगड़े, जब परिवार में कोई बात ज़्यादा लंबी बढ़ जाती है, झगड़े होते हैं, तो उसका मुख्य कारण ये होता है कि सुनते नहीं है, अपनी अपनी चलाते हैं। तो सुनना भी चाहिए, बोलना भी चाहिए। बोलना ये नहीं है कि चुप रहना चाहिए, बोलना भी चाहिए पर सुनना भी चाहिए, ये भी बहुत ज़रूरी होती है। कुल मिला के यही बात है कि सिर्फ गुड लुक्स ही सब कुछ नहीं है। गुड लुक्स के अलावा भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो एक अच्छे रिश्ते में, एक अच्छे लंबे रिश्ते में लोग खोजते हैं। तो ये हैं कुछ क्वालिटीज़ जो एक रिलेशनशिप को हेल्दी रिलेशनशिप बनाती हैं, एक बंधन को और मजबूत बनाती हैं, एक अच्छी बॉन्डिंग बनाती हैं, रिश्ते में एक अच्छी बॉन्डिंग बनाती है। वैसे आप बताइए, आप क्या सोचते हैं इस बारे में?
आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो कल फिर मिलूंगी, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद। नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना इसमें जो एक बेल का बटन है ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। ठीक, बाय।